हेलो दोस्तों, स्टडी रोजगार चैनल में दोस्तों आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज डिस्कस करने जा रहा हूँ दोस्तों Sports Gk के दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, जो कि दोस्तों आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दोस्तों बने रहिए हमारे वीडियो के साथ दोस्तों। तो आज का पहला क्वेश्चन दोस्तों, खो खो मैदान में कितनी क्रॉस लेंस होते हैं दोस्तों? तो नंबर ऑफ क्रॉस लेंस कितने होते हैं दोस्तों? आठ होते हैं दोस्तों खो खो के मैदान में दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किस खेल मैदान का आकार सबसे बड़ा होता है दोस्तों? तो दोस्तों जो पोलो जो खेल दोस्तों उसका जो मैदान है दोस्तों वो सबसे बड़ा होता है दोस्तों, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, हॉकी में पेनल्टी स्ट्रोक कितनी दूरी में मारा जाता है दोस्तों? तो आठ गज की दूरी से मारा जाता है दोस्तों। पेनल्टी का जो स्ट्रोक है वो आठ गज की दूरी से मारा जाता है दोस्तों हॉकी के अंदर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, पोलो के जो मैदान है उसका आकार कितना होता है दोस्तों? दोस्तों जो लंबाई और चौड़ाई है दोस्तों, लंबाई होती है दोस्तों दो सौ सत्तर मीटर और जो चौड़ाई होती है वो होती है दोस्तों एक सौ अस्सी मीटर। तो इस प्रकार का मैदान होता है दोस्तों पोलो का दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विश्वविख्यात रोला गेरो का संबंध किस खेल से है दोस्तों? तो लॉन टेनिस से दोस्तों। इनका संबंध किससे है दोस्तों? लॉन टेनिस से इनका संबंध दोस्तों। विश्वविख्यात जो रोला गेरो है दोस्तों उनका संबंध लॉन टेनिस से है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, शतरंज की जो बिसात होती है में कुल कितने घर होते हैं दोस्तों? तो नंबर ऑफ घर कितने होते हैं दोस्तों? चौंसठ होते हैं दोस्तों। घरों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? चौंसठ होती है दोस्तों। टोटल मिलाकर दोस्तों चौंसठ खाने होते हैं दोस्तों। इस प्रकार से खाने होते हैं दोस्तों, वो नंबर ऑफ चौंसठ होते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ओलंपिक खेलों में तैराकी के स्विमिंग पूल में कुल कितने लेन होती है दोस्तों? तो नंबर ऑफ लेन कितनी होती है दोस्तों? आठ होती है ओलंपिक खेलों में स्विमिंग पूल में दोस्तों। और लेन किस प्रकार से होती है दोस्तों? जैसे ये स्विमिंग पूल है दोस्तों, लेन मतलब एक दो तीन चार, इस प्रकार से दोस्तों अलग अलग लेन बनाई जाती है दोस्तों। तो नंबर ऑफ लेन कितनी होती है दोस्तों? आठ होती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विश्व में क्रिकेट का मक्का के नाम से जाना जाता है दोस्तों। तो लॉर्ड्स है दोस्तों, जो कि ऑस्ट्रेलिया का पिच है दोस्तों, उसे क्रिकेट का मक्का के रूप में भी जाना जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, मुक्केबाजी के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? दोस्तों मेडिसन स्क्वायर है दोस्तों मुक्केबाजी के लिए सबसे फेमस स्थान दोस्तों, जो कि दोस्तों अमेरिका के अंदर है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, बाराबती स्टेडियम कहाँ स्थित है दोस्तों? तो कटक के अंदर स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है दोस्तों? कटक के अंदर स्थित है दोस्तों बाराबती स्टेडियम दोस्तों। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए दोस्तों, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सअप अकाउंट के माध्यम से अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए दोस्तों, ताकि आपके दोस्त लोग भी Sports Gk Question पढ़ सके दोस्तों। दोस्तों अंत में thank you for watching me.